हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? चलिए आज बनाते हैं कुंदरू की सब्जी। इसे tindora, टेंडली या फिर कुंदरू बोलते हैं। बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स हैं इसे खाने के। कुंदरू की सब्जी बनाने की ये बहुत ही बढ़िया रेसिपी है। वीडियो में लास्ट तक बने रहिए, ये आपको बहुत पसंद आएगी। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें कुंदरू लेने हैं। काटने से पहले इनको साफ़ पानी में धो लेना है। ये देखिए, इनको मैंने धो लिया है। अब हमें इन्हें काट लेना है। इनके आगे और पीछे से फूल वाला और स्टेम वाला पार्ट थोड़ा सा काट कर अलग कर लेना है, ये हमें नहीं चाहिए। अब इनके पीस बना लेने हैं। चार या दो आपको जितना पसंद है, जितने बड़े पसंद है उतना बना लीजिए। ये देखिए, ऐसे इनको काट लेना है। आप इनको कोई भी शेप में काट सकते हैं, गोल टुकड़ों में भी इनको काट सकते हैं। ये देख लीजिए, ये हो गए, ये मैंने काट लिए हैं। इनको रख देते हैं। अब आगे देख लीजिए, एक कढ़ाई में एक चम्मच ऑयल गरम करेंगे। इसमें आधा छोटा चम्मच जीरा डालना है। जीरा तड़कने के बाद इसमें रफली कटी हुई प्याज डालेंगे। यहाँ पर मैंने एक बड़ा साइज़ का प्याज लिया है, इसे हमें फ्राई कर लेना है। ये देखिए, प्याज हमने चलाते हुए हल्का फ्राई करना है। अब हमें इसमें एक कटोरी घिसा हुआ सूखा नारियल डालना है। मार्केट में मिलने वाला डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर भी डाल सकते हैं। आप अपने हाथ से घिसकर डालेंगे तो ये ज़्यादा अच्छा टेस्ट देता है। मिक्स कर लेंगे इसको अच्छे से। एक अच्छी खुशबू आने तक इसे हमें फ्राई करना है। इसके बाद इसमें एक रफली कटा हुआ टमाटर डालना है। एक मीडियम साइज़ का टमाटर मैंने यहाँ पर लिया है। मिक्स कर लेंगे इसको अच्छे से। अब हमें इसमें एक चौथाई चम्मच नमक डालना है। नमक डालने से ये ज़्यादा जल्दी नरम हो जाते हैं। दो से तीन मिनट हमें इसे ढककर पकाना है। ये देखिए, प्याज टमाटर नरम हो गए हैं। अब हमें गैस बंद कर देनी है। इनको ठंडा होने के बाद बारीक पेस्ट बना लेना है। ये देखिए, इसको मैंने बारीक पीस लिया है। प्याज टमाटर का कितना अच्छा पेस्ट बना हुआ है। इसे रख देते हैं। अब शुरू करते हैं आगे का प्रोसेस। अब हमें कढ़ाई में दो टेबलस्पून ऑयल गरम करने हैं। जो भी आप ऑयल यूज़ करते हैं वो ले लीजिए। इसे हमें गरम कर लेना है। एक पीस डालकर देखेंगे। ये देखिए, अभी ऑयल अच्छे से गर्म नहीं है, थोड़ा इसको और गर्म कर लेते हैं। ऑयल गर्म होने के बाद हमें ये सारे कटे हुए कुंदरू इसमें फ्राई कर लेने हैं। इनको हमें हल्का फ्राई करना है। सारे एक साथ में डालकर इनको फ्राई कर लेंगे। गैस हमें मीडियम हाई हीट पर रखनी है। चलाते हुए इसको तीन से चार मिनट फ्राई कर लेना है।
ये देखिए, ये फ्राई हो गए हैं। इससे ज़्यादा इनको फ्राई नहीं करना है। साइड में इनका तेल निथार कर इनको निकाल लेना है। ये देखिए, इनको सारे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। ये लीजिए, ये सारे कुंदरू मैंने फ्राई कर लिए हैं। अब आगे देखते हैं। हमें एक कटोरी काला चना पाँच से छः घंटा पानी में भिगाने के बाद कुकर में दो सीटी लगाकर पका लेना है। इनको मैंने बॉईल करके रख दिए थे। चना हमने सब्जी बनाने से पहले ही बॉईल करके रख देना है। अब हमने जिस कढ़ाई में कुंदरू फ्राई किए थे उसी में तड़का लगाना है। ऑयल हमें गरम कर लेना है। इसमें थोड़ी सी जीरा और राई डालेंगे। थोड़ी सी हींग डालनी है। एक चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक डालना है। एक चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन। थोड़ी सी कड़े पत्ता डालकर इनको फ्राई करना है। एक अच्छी खुशबू आने तक इसको फ्राई करेंगे। अब हमने इसमें जो प्याज और टमाटर का पेस्ट बनाया था उसे डालना है। मिक्स कर लेंगे अच्छे से इसको। सारा पेस्ट इसी में डाल देना है। ये देखिए, ये मिक्स हो गया है। अब इसमें हमने मसाले डालने हैं। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालकर मिक्स कर लेना है। मसालों में थोड़ा सा पानी डालना है और इनको मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, ये मिक्स हो गए हैं। अब हमें इसमें स्वादानुसार नमक डालकर मिक्स कर लेना है। मसालों को हमने अच्छे से भून लेना है। जब तक मसाले कढ़ाई ना छोड़े तब तक हमने इनको फ्राई करते रहना है। मसाले कढ़ाई पकड़ने लगे तो हल्का सा पानी छोंक लेना है। ये देखिए, मसाले फ्राई हो गए हैं। अब हमें इसमें उबले हुए चने डालने हैं। मिक्स कर लेंगे चने इसमें अच्छे से। ये देखिए, ये अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब हमें इसमें थोड़ा सा पानी डालना है। मिक्स कर लेंगे इसको। लगभग दो से तीन मिनट हमें इसे चलाते हुए पकाना है। ये देखिए, चने हमने मसालों के साथ पका लिए हैं। अब हमें इसमें फ्राई की हुई कुंदरू डालनी है। मिक्स कर लेंगे इसको अच्छे से। थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे। मिक्स कर लेंगे इसको। ये देखिए, ये मिक्स हो गया है। अब हमें इसको तीन से चार मिनट के लिए ढककर पकाना है। बीच बीच में इसे चलाते रहना है। ये देखिए, तीन से चार मिनट इसको पका लिया है। मिक्स कर लेंगे इसको अच्छे से। ये बनकर तैयार है चना और कुंदरू की बहुत ही टेस्टी सब्जी। एक प्लेट में इसे सर्व कर लेते हैं।
ये देखिए, ये कितनी बढ़िया सब्ज़ी बनकर तैयार है। आप इसमें हरा धनिया भी डाल सकते हैं, ऊपर से घिसा हुआ नारियल भी डाल सकते हैं। आप ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही अच्छी बनती है, बहुत टेस्टी बनती है। वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। ये रेसिपी आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, ये बहुत ही टेस्टी बनती है और सबको पसंद आएगी। ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ वीडियो शेयर कीजिए। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट कीजिए। चैनल पर नए हो तो मेरी आने वाली यूज़फुल वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। और खुश रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।